सो हेलो नमस्कार एवरीवन, मैं आपकी होस्ट आलिया एक बार फिर से आप सबका स्वागत करती हूँ हमारे आपके official YouTube channel Yamuna expressway Gurudev real estate में। आज हम फिर से हाजिर हुए हैं एक अनदर वीडियो के साथ, जहाँ पे हम आपके साथ कुछ छोटी मोटी एडवाइस शेयर करेंगे, आपको कुछ चीज़ें सजेस्ट करेंगे। अगर आप Yamuna expressway पे परचेजिंग की प्लानिंग कर रहे हैं तो क्या चीज़ें आपके लिए बेस्ट हो सकती हैं और कौन-कौन से महत्वपूर्ण बातें हैं जिनका आपको ध्यान रखना है, आज हम उस पर बात करेंगे। तो वीडियो एंड तक देखिएगा, आपके इन्फॉर्मेशन के लिए हम ये वीडियो को क्रिएट करते हैं, तो आप इसको एंड तक देखिए ताकि हमारी ये मेहनत भी एक तरह से आप कह सकते हैं कि फुलफिल हो सके, हमारी ये मेहनत एक तरह से वसूल भी हो सके और साथ ही साथ आपके भी कुछ काम आ सके। तो एंड तक आप वीडियो को ज़रूर देखा करें और साथ ही साथ ये सारी वीडियोस जो हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं, अगर आपको ये बिल्कुल भी इंटरेस्टिंग लगती है या आपको चीज़ें समझ में आती है तो आप इसे ज़रूर से आगे भी शेयर करें, ताकि जो लोग इस लोकेशन से जुड़ना चाहते हैं, जो इस तरह की परचेजिंग का या इस तरह की किसी भी चीज़ का इन्वेस्टमेंट का प्लानिंग कर रहे हैं, तो उनके लिए भी चीज़ें काफ़ी आसान हो सके। बाकी कमेंट के ज़रिए आप अपने सवालों को, अपनी बातों को भी रख सकते हैं। कमेंट सेक्शन हमारी वीडियो में हमेशा ओपन रहता है, तो वहाँ पे जब आप हमसे सवाल करेंगे, अपने क्वेश्चन रखेंगे, या अगर आपको कोई और पॉइंट ऐसा लगता है जो हमें वीडियो में उठाना चाहिए, जिस पे हमें डिस्कशन करना चाहिए, तो आप उसे भी रखा करिए ताकि हम उस पर आगे वर्क कर सकें। आपके उस जो सवाल को आपने कमेंट में रखा या जो पॉइंट आप कमेंट में रख रहे हो उस पर भी हम आगे ध्यान दें और उस पर भी कुछ बातें कर सकें आपके साथ। तो ये तो हो गई ऐसी बातें जहाँ पे आप और हम जुड़ सकते हैं। कमेंट सेक्शन ही एक ऐसा माध्यम है जिसपे हम आपसे कांटेक्ट कर सकते हैं। वीडियो हमारी बहुत सारे लोग देखते हैं, तो उसमें ये रहता है कि सारे लोगों से तो हो सकता है हमारा कांटेक्ट भी ना हो, कुछ लोग अभी तक वीडियो ही देख रहे हैं, हमसे कॉल के थ्रू जुड़े भी ना हुए हों, तो हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है आपसे जुड़ने का। तो आपके पास ऑप्शन है, आप हमसे कमेंट कर सकते हैं, कमेंट बॉक्स में आप हमसे जुड़ सकते हैं, वहाँ पे हम आपके सवालों का भी जवाब देंगे। और साथ ही अगर आप कॉल नहीं कर रहे हैं तो ये एक बहुत ईजी मीडियम है कि आप अपने फ़ोन से ही कर सकते हैं उसी वीडियो देखने की ड्यूरेशन में ही। तो ये तो हो गई एक ऐसी बात है जहाँ पे एक जुड़ने का मीडियम था। स्टार्टिंग करते हैं, आज के मुद्दे पे आते हैं। आज का जो बेसिकली टॉपिक है, पॉइंट है, ये एक कुछ भी कह सकते हैं डिस्कशन का एक पार्ट है। इस पार्ट में हम डिस्कस करने वाले हैं कि देखिए बहुत टाइम से येडा पे बातें चल रही हैं। आप इनफैक्ट अंदाज़ा लगा के चल सकते हैं कि 2019 लास्ट से या 20 की स्टार्टिंग से ही लोग येडा के बारे में बहुत ज़्यादा जानने लगे, इस पर बहुत सारा डिस्कशन करने लगे, बहुत सारी बातें होने लगी। और जब तब से बातें हो रही हैं, उस टाइम पे भी 2020 में लोगों ने बहुत सारी परचेजिंग करी, इन्वेस्टमेंट करी 2020 के भी टाइम पे।
उस टाइम पे जब कुछ भी नहीं था, जब ज़मीन पे वहाँ पे कुछ भी नहीं था, कोई डेवलपमेंट नहीं, इनफैक्ट एयरपोर्ट का भी कुछ नहीं दिखता था, उस टाइम पे भी लोगों ने इन्वेस्टमेंट किया। लोगों ने तीस तीस पैंतीस पैंतीस लाख में प्लॉट खरीदे, जैसी जिस चीज़ लोकेशन के अकॉर्डिंग लोगों को मिली, अच्छी चीज़ें मिल जाती थी। पैंतीस लाख रुपए में बढ़िया चीज़ें भी लोगों ने परचेज करी हैं, लोकेशन की ली हुई है, जो आज हमसे जुड़े हुए हैं हमारे क्लाइंट वो खुद भी बताते हैं। तो कहने का मतलब ये कि उस टाइम पे लोगों ने परचेजिंग करी, लोकेशन पे कुछ नहीं था, कोई सारी चीज़ें नहीं थी, और तब से रेट बढ़ता बढ़ता आज हम बैठे हैं, 2024 स्टार्ट हो गया है, तो लगभग चार साल का टाइम बीत गया इन चीज़ों को बढ़ते बढ़ते मूव होते होते। ये पहले भी बढ़ सकता था, पहले भी इसमें चेंजेस आ सकते थे, पर था क्या कि पहले इसलिए चीज़ें नहीं बढ़ी क्योंकि पहले ये इस तरह से मार्केट में हाईलाइट नहीं हुई थी चीज़ें, पब्लिक के बीच में घर घर तक की बातें पहुंची नहीं थी। जेवर एयरपोर्ट पे इस तरह से किसी भी गवर्नमेंट में आगे बात नहीं हो पाई थी। जो भी था बेसिकली मैं यहाँ पे बस इतना कहना चाहती हूँ कि इस तरह से चीज़ें हाईलाइट नहीं हुई थी, लोगों को इसके बारे में इतना नॉलेज नहीं थी, लोग समझ नहीं रहे थे। नहीं, अगर लोगों को पता होता कि आगे चल के ये स्थिति होने वाली है तो उस टाइम पे ही बहुत सारे लोगों ने बहुत कुछ परचेज कर लिया होता। लोगों के पास चीज़ें आती थी, परचेज नहीं करते थे कि पता नहीं आगे फ्यूचर क्या होगा। ओवरऑल कहने का मतलब ये है कि जो उसने उस टाइम पे खरीदा, जिसने रिस्क लिया उस टाइम का, आज वो उसको हंड्रेड परसेंट बेनिफिट लेके बैठे हुए हैं उस टाइम के अकॉर्डिंग। मतलब उस टाइम पे पैंतीस लाख की चीज़ ले लेते थे अच्छी लोकेशन की, आज एक मार्केट का जो रेट सेट है वो हम आप देख रहे हैं टू सी आर एक फाइनल रेट है, लगभग टू सी आर के आसपास ही चीज़ें अभी चल रही हैं एक जनरल नॉर्मल प्लॉट की हम अगर बात करें तो। ये आपका दो करोड़ के दो चार लाख आगे दो चार लाख पीछे चीज़ें ऐसी अभी चल रही हैं। अगर जनरल लोकेशन की बात करें, बाकी अच्छी लोकेशंस पे जाते हैं तो रेट में डिफरेंसेस आते हैं। मार्केट कहने का मतलब ये इस टाइम पे लोगों का जो हमारे पास कुछ लोगों का क्वेश्चंस आता है, कुछ लोग ऐसी बातें करते हैं कि अब दो करोड़ का रेट तो ऑलरेडी पहुंच चुका है, तो क्या अब इन्वेस्टमेंट करने के लिए येडा सिटी सही रहेगा और आगे और हम क्या अंदाजा लगा सकते हैं कि इसका रेट कहाँ तक जाएगा, क्योंकि दो करोड़ अपने आप में एक बहुत बड़ा अमाउंट है। जो चीज़ धीरे धीरे मूव करते करते पैंतीस लाख से दो करोड़ तक आ गई है, तो एक परसेंट में माइंड में क्वेश्चन आता है कि अब क्यों ये बढ़ेगी, मतलब इतना तो एप्रिसिएशन काफी टाइम्स आ चुका है, तो अब आगे ये क्या उम्मीद है कि बढ़ सकती है। आप जैसा कि नोटिस करोगे, हमारी जो पहली वीडियो थी, जब हमने इस चैनल की हमारी शुरुआत से स्टार्टिंग से आपको डेवलपमेंट की और अपडेट की वीडियो हम येडा सिटी की देते थे, हमेशा हम बात करते थे कि आने वाले दो से तीन साल के अंदर हम आपसे अपडेट करते रहते थे कि तीन साल के अंदर आपको यहाँ पे लगभग लगभग लाख रुपए के आसपास का रेट देखने को मिलेगा। जो वहाँ की सारी यूएसपीज थी, जो चीज़ें थी पेपर में थी, ज़मीन पर उस टाइम तक चीज़ें नहीं भी आई थी। शुरुआती दौर की अगर हम बात करें 2020-21 के टाइम की, 20 की बात करते हैं मेनली अभी हम, तो उस टाइम पे ज़मीन पे चीज़ें उतनी आई भी नहीं थी, तब भी हम ये अनुमान लगा के चलते थे जिस हिसाब से काम चल रहा है, चीज़ें चल रही, गवर्नमेंट ने एक्शन लिया, प्राधिकरण जिस हिसाब से एक्शन लेके काम कर रही है, तो आने वाले समय में दो से तीन साल के अंदर लगभग लाख रुपए के आसपास का रेट देखने को मिलेगा।
आज के टाइम पे जो रेट है वो मूव कर रहा है लगभग अड़सठ हज़ार से सत्तर हज़ार रुपए के बीच में, लगभग लगभग ये रेट आज के टाइम पे चल रहा है। और तब जब जबकि एयरपोर्ट का काम लगभग कंप्लीट हो गया है। एयरपोर्ट आज के टाइम में आपका लगभग आप मान के लिए नेक्स्ट मंथ फरवरी में इसका ट्रायल शुरू हो जाएगा, सिक्स मंथ का ट्रायल है और फिर एयरपोर्ट का फेज़ वन स्टार्ट कर दिया जाएगा, पब्लिक के लिए भी ओपन कर दिया जाएगा सितंबर में। तो कहने का मतलब ये है कि एयरपोर्ट अभी स्टार्ट हुआ है तब ये रेट है। बात चल रही है अभी फिल्म सिटी भी, यहाँ पे फिल्म सिटी का फाइनल टेंडर भी निकल चुका है, उसमें भी कंपनियां ही सिर्फ वो प्राधिकरण के हाथ की चीज़ है कि वो फाइनलाइज करेगी किस कंपनी को ये पूरा टेंडर देना है फिल्म सिटी को डेवलप करने का। फिल्म सिटी अब आप सोचिए कि कोई छोटा मोटा प्रोजेक्ट नहीं है, एक हज़ार एकड़ की लैंड है जो फिल्म सिटी को गई हुई है, जिसमें सिर्फ सात सौ इनके अस्सी एकड़ में तो पूरा फिल्म सिटी का स्टूडियो वगैरह सारी चीज़ें जो आने वाले समय में अलग अलग फेज में ये डिवाइड होगी, चार फेज में फिल्म सिटी भी डेवलप होगी, तो ये तो उसमें जाएगा फिल्म सिटी का सात सौ अस्सी एकड़। दो सौ बीस एकड़ में बनेगा कॉमर्शियल, पूरा इनका जो कॉमर्शियल आएगा फिल्म सिटी के साथ ही साथ जो बन रहा है। तो ये अपने आप में एक हज़ार एकड़ की लैंड बहुत बड़ी होती है। हम एक छोटी सी बात करते हैं, छोटा एग्जाम्पल लेते हैं, कोई एक छोटा सौ गज का अगर प्लॉट भी लेता है, हंड्रेड स्क्वायर मीटर की भी अगर हम बात करें प्लॉट की, लेता है बंदा, प्लानिंग करता है, मैप बनाता है, सारी चीज़ें तैयार करवाता है, इंजीनियर सेट करता है, मीन्स सारी चीज़ें छोटे मोटे ही टॉपिक को रख लें, अगर उसको क्लियर करते करते लगभग आप देखेंगे कि आप छः महीने यूं ही निकल जाते हैं सारे पेपर सारी चीज़ों को कंप्लीट कराने में। ओवरऑल जो हमारा घर बनकर तैयार होता है या चीज़ें, तो लगभग कम से कम अगर मैं मिनिमम से मिनिमम टाइमिंग की बात करूँ एक छोटे से भी प्लॉट को बनाने के लिए, तो साल भर से कम का समय नहीं जाता है उसको पूरा बना के कंप्लीट करने में। मान के चलिए कि आठ से नौ महीने तो सिर्फ स्ट्रक्चर खड़े होने में ही चले जाते हैं, फिनिशिंग और सारी चीज़ों को तो लेके अगर आप साल भर एक मैंने एवरेज टाइम बताया और ऊपर ही जाएगा, नीचे नहीं जाएगा। कहने का मतलब ये, अब यहाँ पे बात हो रही है एकर्स में, जो भी चीज़ें डेवलप्ड हो रही हैं, जो भी चीज़ें बनाई जा रही हैं वो एकर्स में बन रही है, बहुत बड़े एरिए में बन रही हैं, बहुत सारे लेबर वर्क होंगे, बहुत सारे काम करने पड़ेंगे, तब एक चीज़ बन के तैयार होती है जो हम आपको देखने लायक होती है, जो एक तरह से प्रेजेंट प्रेजेंटेशन के लायक होती है, जो सामने निकल के आती है, हम देखते हैं कि वाकई क्या चीज़ बनी है। तो जो वाकई क्या चीज़ बनी है हम एक झटके में देख लेते हैं, उसके पीछे काफ़ी साल की मेहनत लगती है, काफ़ी ज़्यादा चीज़ें होती हैं जो हम आप पीछे का वर्क, वही है ना, बैक एंड की चीज़ें हम आप नहीं देख पाते, हम एनालाइज नहीं कर पाते, जो फ्रंट में चीज़ें दिख के आ जाती हैं तो हम उस पर बात करने लग जाते हैं, बट उसके पीछे बैक एंड का बहुत बड़ा हाथ होता है, बहुत समय लगता है उन चीज़ों को बनकर तैयार होने में। आज के टाइम पे लोग, हम अगर कनेक्टिविटी पे बात करें, फिल्म सिटी पे बात करें, रेजिडेंशियल सेक्टर की डेवलपमेंट की बात करें, तो लोग वाग यही कहते हैं कि अभी तो बहुत टाइम लगेगा, चीज़ें भी उस तरह से यमुना पे निकल कर आई नहीं रही है उस तरह से जितनी दिखनी चाहिए जैसे रेट चल रहा है। तो आप ये छोटा सा अनुमान लगाइए कि अभी ये चीज़ें इस तरह से जिस हिसाब से आगे बढ़ी हैं, इनसे एयरपोर्ट का फेज़ वन कंप्लीट हुआ है, तो आज ये रेट चल रहा है। जिस टाइम पे एयरपोर्ट का फेज वन स्टार्ट हो जाएगा, जिस टाइम पे आपकी फिल्म सिटी स्टार्ट हो जाएगी, इसका फिल्म सिटी का फेज वन स्टार्ट हो जाएगा, जिस टाइम पे आपकी जो कनेक्टिविटी यमुना को दी गई है, फास्टर कनेक्टिविटी जिसे हम कह सकते हैं, एयरपोर्ट की मेट्रो लाइन हो गई या रैपिड रेल हो गई, आपकी पॉड टैक्सी लाइन हो गई, ये सारी जो बड़ी बड़ी कनेक्टिविटी जब जिस टाइम पे ये सारी चीज़ें स्टार्ट हो जाएंगी, आप प्रिडिक्ट कर सकते हो क्या आज के टाइम पे कि उस टाइम पे क्या रेट हो सकता है? मैं कहती हूँ कम से कम पाँच साल में तो ये चीज़ें ज़मीन पे दिखना शुरू हो जाएंगी अच्छे खासे लेवल पे। जैसे अभी एयरपोर्ट का फेज़ वन स्टार्ट हो रहा है, एयरपोर्ट चार पार्ट में डिवाइड है, दो हज़ार पचास लगेंगे पूरे एयरपोर्ट को कंप्लीट होने में। इसी तरह से फिल्म सिटी में भी फेज़ वन स्टार्ट होगा, फिर नेक्स्ट फेज स्टार्ट होगा, चीज़ें स्टार्ट तो हो जाएंगी, आप उसका यूज़ करना भी शुरू कर देंगे, पर वो फुली कंप्लीट होने में उसे टाइम लगेगा। तो कहने का मतलब ये कि ये जो कनेक्टिविटी की भी चीज़ें हैं, ये भी आप, आप आज के टाइम पे देखो, क्या दिल्ली मेट्रो लाइन में अभी काम नहीं चल रहा है? वहाँ पे भी नए नए रूट ले लिए जाते हैं, अभी भी उसमें कंस्ट्रक्शन चल रही है और नई प्लानिंग की जा रही है। नोएडा मेट्रो में प्लानिंग की जा रही है, नोएडा एक्सटेंशन की मेट्रो का डीपीआर प्रपोज्ड हो गया है, बन गया है, उस पर बातें चल रही, डिस्कशन हो रहा है, तो उस पर भी प्राधिकरण पूरा काम कर रही है। तो कहने का मतलब ये आपके लिए एक लेवल से दूसरे लेवल तक चीज़ें स्टार्ट हो जाएंगी, फाइनलाइज तो वो धीरे धीरे होती रहेंगी, काम चलता रहेगा, चीज़ें होती रहेंगी, पर आपके यूज़ के लिए चीज़ें स्टार्ट कर दी जाएगी। तो जो वो फेज है लगभग आप पाँच एक साल में यहाँ पे देखना शुरू कर देंगे। उस टाइम पे आज के रेट को आप प्रिडिक्ट भी नहीं कर सकते कि उस टाइम पे आपको क्या रेट में डिफरेंसेस देखने को मिलेगा। तो मैं ओवरऑल मेरी बात का बस मतलब इतना है, आपसे जो मैं डिस्कशन कर रही हूँ उसका कहने का मतलब ये इतना है कि आप ये मान के चलिए कि अभी रेट में कोई बहुत बढ़ोतरी नहीं हुई है, बहुत कुछ रेट में चेंजेस नहीं आए, अभी इस रेट को बहुत आगे जाना है, जहां हम आपकी कल्पना भी, हम इतना भी वहां तक सोच नहीं पाएंगे, क्योंकि शहर में इतना सब कुछ है, इतनी सारी चीजें हैं। जब ये शहर पूरा बन के पूरा डेवलप होकर तैयार हो जाएगा उसमें बहुत टाइम लगेगा, पर जब वो सारी चीजें हो के आ जाएंगी, ये शहर काफी सारी लोकेशंस को बीट करेगा और उस टाइम पे ये रेट ही कुछ और होंगे। प्लानिंग की बात इतनी है कि अगर आज, अब आप देखो पीछे आज से एक साल पहले तक यहाँ पे एक सवा साल की बात करें तो एक करोड़ के आसपास का रेट था। एक साल पहले की लगभग आप मान के चलिए कि एक करोड़ के आसपास, एक करोड़ दस, एक करोड़ पंद्रह जैसी भी रेट की चीजें रह मिल जाती थी लगभग लगभग। किसी बंदे का बजट एक करोड़ का था तो एक करोड़ पांच दस लाख फिर भी वो कोशिश करके खींच के चीजें कर सकता था। अब वो किसी का बजट एक करोड़ का है और अप्रिसिएशन यहाँ पे जिस हिसाब से आया है तो लगभग टू सी आर के आसपास का जो रेट हो गया है, तो एक से बंदा परचेजर एक से दो करोड़ में जंप नहीं कर सकता। तो इस टाइम पे भी कुछ ऐसे परचेजर हैं जो कि शॉर्टलिस्ट हो चुके हैं, जो तीन सौ मीटर में ना जाके तीन सौ मीटर से छोटे ऑप्शन को देखना पसंद कर रहे हैं, क्योंकि वो तीन सौ मीटर तक वहां पे अभी अब के टाइम पे कैच नहीं कर सकते, क्योंकि उसमें रेट में काफी ज्यादा जंप आ चुका है। तो आप ये मान के चलिए कि इसी तरह से जो आज के टाइम पे टू सी आर में भी परचेजर परचेज करने वाले हैं वो परचेज कर लेंगे, बहुत अच्छी बात है।
आने वाले समय में ये चीज़ें जब तीन करोड़ के आसपास पहुंचेंगी तो आप देखोगे दो सौ सवा दो करोड़ वाले लोगों को भी शॉर्टलिस्ट हो जाना पड़ेगा यहाँ पे। इस पूरे साल के एंड की हम अगर बात करें तो कहीं ना कहीं थोड़े बहुत रेट में डिफरेंसेस आ सकते हैं। थोड़े बहुत रेट को कोई नहीं मतलब बोल सकता है कि नहीं हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट यही रेट होने वाला है। बट आप ये मान के चलिए कि लगभग लाख रुपए के आसपास का रेट हो जाएगा इस साल के एंड तक, आपको देखने को मिल जाएगा। तब भी आपको ये आपके बजट से आगे चीज़ें निकलती हुई दिखेंगी। सेल परचेज तब भी होगी जैसे आज हो रही, जैसे पीछे हो रही थी। दिक्कत ये आएगी कि ये हो सकता हो कि आपके बजट से चीज़ें निकल जाए। आपके लिए ये सुटेबल टाइम चल रहा है कि आप इस टाइम पे चीज़ों को परचेज करिए, जो आगे वाला एप्रिसिएशन है उसके लिए आप पेशेंस के साथ वेट करिए और फिर आप उसका बिल्कुल भरपूर आनंद ले सकते हैं जो आपको बढ़ा हुआ एप्रिसिएशन देखने को मिलेगा आपकी आपके अमाउंट में, जो एक्स अमाउंट आप वहाँ पे इन्वेस्ट कर रहे हैं। तो ओवरऑल समझाने का, कहने का बस मीन्स इतना था कि अभी आने वाले समय में बहुत सारे एप्रिसिएशन आपको यहाँ पे और भी देखने को मिलेंगे। अभी ये तो शुरुआत है येडा के रेट्स की, तो अभी आप यहाँ पे बिल्कुल ना सोचे कि ये एक सेचुरेशन पॉइंट है, ये बिल्कुल भी सेचुरेशन पॉइंट नहीं है। कुछ टाइम के लिए मार्केट हमेशा हर एक चीज़ में जो एक अच्छी इम्प्रूव अच्छी इन्वेस्टमेंट होती है हम कह सकते हैं, वहाँ पे थोड़े टाइम के लिए स्टेबिलिटी आती ही है और वो अच्छी चीज़ होती है। स्टेबल होना बहुत सही है, स्टेबल है, सेचुरेशन बिल्कुल भी नहीं है। मार्केट आगे बिल्कुल मूव करेगी, फिर आगे जाएगी और जंप करेगी, रेट में डिफरेंसेस आएंगे। जैसे ही अभी आपका नेक्स्ट मंथ ट्रायल शुरू होगा तब भी आपको रेट में डिफरेंसेस देखने को मिल जाएंगे। तो अभी बहुत अच्छा टाइम चल रहा है आपके लिए, आप अभी रेट बिल्कुल सही है, इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, आप परचेज कर सकते हो। और जो सेलर अगर चाहे, उनकी रिक्वायरमेंट नहीं है अभी, उस हिसाब से नीड नहीं है, तो वो अपनी इन्वेंट्री को होल्ड भी कर सकते हैं, कुछ टाइम के लिए और रख सकते हैं। क्योंकि मैं ये बिना डाउट के आपको कह सकती हूँ कि आने वाले समय में अप्रिशिएशन अच्छा आपको देखने को मिलेगा येडा सिटी में। बाकी जिसकी नीड है, एसेट्स हम इसीलिए बनाते हैं कि जब हमें वक्त ज़रूरत आए, हमारे कोई अच्छे बुरे टाइम आए, तो हम उसको जो है यूज़ कर सके, उसका उसको फॉर्म चेंज करके उसे पैसे के फॉर्म में हम अपने यूज़ को फुलफिल कर सके, जो हमारी रिक्वायरमेंट आ रही है उसे पूरा कर सके, तो वो एक अच्छी बात है। एसेट्स इसी के लिए होते हैं। बट फिर भी मैं कहूँगी अगर किसी को नीड नहीं है, बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं आ रही, तो आप अपनी यूनिट्स को होल्ड करके रख सकते हैं। आने वाले टाइम में आपको अच्छा अप्रिशिएशन देखने को मिलेगा और ये आने वाला टाइम बहुत ज़्यादा दूर नहीं है। देखिए आगे तो बहुत ही अप्रिशिएशन है, उसकी तो हम बात ही नहीं कर रहे हैं, पर फिर भी मैं बात कर रही हूँ आपसे पाँच से पाँच महीने की भी बात करूँ, अगर मैं आपसे चार से पाँच महीने में भी बहुत अच्छा अप्रिशिएशन आज के टाइम से आपको उस टाइम पे देखने को मिलेगा, तो आप तब तक के लिए भी अपनी चीज़ को होल्ड कर सकते हैं। तो ये सारी बातें तो हो गई शॉर्ट फॉर्म में, और आगे की वीडियोस में मैं आपको डिटेल में भी इन चीज़ों पे डिस्कस करती रहूँगी, चीज़ें बताती रहूँगी। अब बात करते हैं जो टॉपिक था हमारा आज का कि हम यहाँ पे चीज़ें परचेज कैसे कर सकते हैं। Yamuna expressway पे अगर हम कुछ प्लानिंग करते हैं परचेजिंग के लिए तो किस किस पॉइंट्स का हमें ध्यान रखना चाहिए। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमें जो ध्यान रखना है, हमें सबसे पहले मार्केट को समझना है, किस तरह से रिसेल में मार्केट चल रही है, इसको अंडरस्टैंड करना है, इसके अकॉर्डिंग चीज़ों को प्लान करना है। उसके बाद हमें सबसे पहले देखना है कि हमारा रिक्वायरमेंट क्या है, हम क्या किस हिसाब की चीज़ चाह रहे हैं, हमें कितना बड़ा एरिया चाहिए। उसके बाद इस एरिया की किस पर्टिकुलर लोकेशंस पे चाहिए, कैसी चाहिए, जर्नल से कोई चीज़ चाहिए या हम कोई लोकेशन की चीज़ देख रहे हैं। ये सारे पॉइंट्स होते हैं, इसको आप बिल्कुल अपने माइंड में रखिए। परचेजिंग करने से पहले किस लोकेशंस की किस हिसाब की चीज़ चाहिए आप उस पर जाइए। उसके बाद फिर आप डिसाइड करिए कि रिक्वायरमेंट आपकी जो भी है वो आपने समझ ली। अब उसके बाद आप अपने बजट को एनालाइज करिए कि हमारा बजट किस हिसाब से बन सकता है, हम कितना बजट हम एक तरह से तैयार कर सकते हैं। आप अपने बजट को देखिए। अब इन दोनों के साथ जो आपकी बजट और जब रिक्वायरमेंट आपको समझ में आ जाएगी तो आपका साइज डिसाइड हो जाएगा कि आप किस साइज में परचेजिंग करना चाहते हो, जो भी यूनिट आप परचेज करना चाह रहे हैं। अब मैं आपको बताती चलूँ कि जो वन सी आर के आसपास का बजट है आपका, तो आप मान के चलिए वन सी आर से प्लस में चीज़ें आपको लगभग 120 स्क्वायर मीटर में आज के टाइम पे मिल जाती हैं एक करोड़ बीस लाख के आसपास में, तो आप 120 मीटर में जा सकते हैं। अगर आपका बजट एक सवा करोड़ का सेल्फ फंडिंग का है तो आप किसी रजिस्टर्ड प्लॉट के ऑप्शन में जा सकते हैं। अब यहाँ पे मैंने एक वर्ड यूज़ कर दिया रजिस्टर्ड का, अभी मैं आपको उसको भी क्लियर करूँगी। जिस प्रॉपर्टी पे आपको लोन मिल जाए उसमें आप जा सकते हैं, थोड़ा बहुत लोन कराने की कोशिश करिए और कोशिश यही रखिए कि अगर आप 300 मीटर तक पहुंच सकते हैं तो 300 मीटर का ही ऑप्शन लीजिए, वो आपके लिए ज़्यादा बेटर रहेगा। कम पैसे जाएंगे उसमें आपके। अगर आप देखोगे तो सत्तर हज़ार रुपये के रेट में आपको लगभग 300 स्क्वायर मीटर का प्लॉट मिल जाएगा। वहीं 120 मीटर के प्लॉट लगभग आपको लाख रुपए के रेट में देखने को मिलेंगे। साइज भी छोटा हो जाएगा, अमाउंट आपके पॉकेट से ज़्यादा जाएगा। 300 मीटर में ये हो जाएगा कि अमाउंट आपका कम जाएगा, साइज बड़ी मिल जाएगी और एप्रिसिएशन, क्योंकि इसमें सेल परचेज बहुत जल्दी जल्दी होती है। सेल परचेज जो सबसे ज़्यादा कॉमन और स्पीड में होती है वो 300 स्क्वायर मीटर में या फिर 500 में सबसे ज़्यादा होती है। छोटे प्लॉट में, क्योंकि छोटे प्लॉट में क्यों रेट इतने ज़्यादा है उसका रीज़न ये है कि अब जो लोग एक करोड़ वाले थे पिछले साल वाले, अब उनके पास ऑप्शन है कि एक छोटे ही प्लॉट में वो जा सकते हैं, बड़े में नहीं जा सकते। तो अब उनको इसी साइज़ में जाना पड़ेगा 120 मीटर के आसपास। अब अगर उनको 120 मीटर में कोई चीज़ परचेज करनी है तो सबसे बड़ा ऑप्शन यहाँ पे ये है कि 120 मीटर की यूनिट यमुना में अगर रजिस्टर्ड है, प्राधिकरण द्वारा वो प्लॉट रजिस्टर्ड है, तभी आप उसे परचेज कर सकते हैं। अगर यूनिट की रजिस्ट्रियां नहीं हुई हैं तो उसमें आपको सेल परचेज नहीं है। तो रजिस्टर्ड प्लॉट के ऑप्शंस बहुत कम हैं। अब जितने प्लॉट रजिस्टर्ड हैं, ज़रूरी नहीं कि हर कोई अपना प्लॉट बेचना चाहता है, तो बहुत कम से सिलेक्टेड, मतलब एक तरह से आप कह सकते हैं यूनिट सेल में आती है।
और डिमांड, क्योंकि जिनका एक करोड़ का बजट है वो 120 मीटर में ही जा सकते हैं, तो डिमांड काफ़ी ज़्यादा रहती है। तो डिमांड और जो सप्लाई वाला एक आप कह सकते हैं रूल है वो यहाँ पे लग जाता है, इस वजह से इसका रेट इतना ज़्यादा है। तो अब ये तो बात हो गई रेट की डिफरेंसेस की, तो मैं आपसे कहूँगी आप 300 मीटर में जाइए। 300 मीटर में बात ये आती है कि मैंने अभी एक पॉइंट बोला था रजिस्टर्ड का, तो रजिस्टर्ड का जो मैंने पॉइंट बोला है उसमें इस चीज़ को आप ऐसे समझ सकते हैं कि यमुना प्राधिकरण में जो 2009 की स्कीम के प्लॉट हैं उसमें आप स्कीम में रजिस्ट्री से पहले ही ट्रांसफ़र ओपन है, ये बिल्कुल लीगल है, सेफ है, इसका ट्रांसफ़र प्राधिकरण ही करती है। तो यहाँ पे आप ट्रांसफ़र वाली चीज़ भी ले सकते हैं, उसमें सेम टाइम में आपके नाम पे रजिस्ट्री नहीं होती है, बट उस स्कीम में ट्रांसफ़र है तो अथॉरिटी खुद से ही, प्राधिकरण खुद से ही उस प्रॉपर्टी को एक्स परसेंट के नाम से वाई परसेंट के नाम पे ट्रांसफ़र कर देती है। उसका एक चार्ज होता है ट्रांसफ़र का, वो हम अपनी किसी और वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो वो चार्ज आप पे करके जो परचेजर है वो यूनिट को ट्रांसफ़र हो जाती है और जो, जो परचेजर है उसके नाम पे चली जाती है। सेलर इसमें क्या उनका रोल रहता है, उनको एग्रीमेंट टू सेल करना रहता है। आप एटीएस करके अपनी प्रॉपर्टी को आगे बेच सकते हैं। खरीदने वाला पर्सन जो है वो ट्रांसफ़र के थ्रू अपनी उस प्रॉपर्टी को परचेज कर सकता है और ये एक प्रोसेस होता है, सेफ, सिक्योर और बिल्कुल लीगल प्रोसेस है Yamuna Authority के 2009 की स्कीम के प्लॉट को खरीदने का। यहाँ पे आप इजीली खरीद सकते हैं, बट इसमें एक ही कंडीशन होती है, बैंक के अपने नॉर्म्स होते हैं, इसमें आपको लोन नहीं मिल पाता है, बाकी और कोई इशू नहीं है, कोई दिक्कत नहीं, आप सेफली और सिक्योर तरीके से इसे परचेज कर सकते हैं। रजिस्टर्ड प्लॉट वो होते हैं जिसकी रजिस्ट्री हो चुकी है, जिस पर्सन ने खरीदा या किसी रिसेलर ने खरीदा उस प्लॉट के लिए उन्होंने यूपी गवर्नमेंट को स्टैम्प दे रखा है, उस प्लॉट को उनके नाम पे यूपी गवर्नमेंट में दर्ज है वो प्लॉट, एक तरह से आप ये मान सकते हैं उसकी रजिस्ट्री हो चुकी है, उसके नाम का उस प्लॉट का स्टैम्प जा चुका है, तो वो प्लॉट आपका रजिस्टर्ड है और उस पर बैंक ईजिली लोन दे देती है, कहीं कोई इशू नहीं आता, कोई प्रॉब्लम नहीं आती। आपने देखा भी होगा बहुत जगह, बहुत सारे ऐसे जगह होते हैं जहाँ पे प्लॉट्स पे लोन जल्दी नहीं मिल पाता है, कुछ बना हुआ कंस्ट्रक्शन है उस पे लोन मिलता है, बट यहाँ पे आपको प्लॉट्स पे भी लोन मिल जाता है, अच्छा अमाउंट में लोन मिल जाता है। वो डिपेंड करता है किस चीज़ में, किस यूनिट में आप जा रहे हो, उस सारी चीज़ों पर वो डिपेंड करता है। तो ये दो डिफरेंसेस है रजिस्टर्ड और अनरजिस्टर्ड के, बट आप दोनों में ही सेफली परचेजिंग कर सकते हैं। बस ये है अनरजिस्टर्ड अगर आप परचेज करोगे तो उसमें आपको ये देखना है कि आपको पूरी ही सेल्फ फंडिंग करनी पड़ेगी। रजिस्टर्ड में अगर आप जाओगे तो आपको बैंक लोन की सुविधा मिल सकती है। बट ये भी है कि अनरजिस्टर्ड प्लॉट हमेशा रजिस्टर्ड से कुछ परसेंट महंगा रहता है। मान आप मान के चलिए कि वो आपको आठ से दस लाख कॉस्टली पड़ेगा जो आपका रजिस्टर्ड प्लॉट है अनरजिस्टर्ड के कंपेयर में। तो ये चीज़ का थोड़ा सा आपको ध्यान रखना पड़ेगा। इस तरह से आप कोई यूनिट को परचेज कर सकते हैं।
Unregistered और रजिस्टर्ड के डिफरेंस में। अब दोनों में प्रोसेस और लीगल डॉक्यूमेंटेशन क्या होंगे मैंने आपको ये बता दिया, सारे स्टेप्स बता दिए किस हिसाब से आप परचेजिंग कर सकते हैं। आप रेट देखिए, रेट को, और अब यहाँ पे सबसे बड़ी बात आती है कि हम कैसे पता करें कि रेट कैसे, डॉक्यूमेंटेशन कैसे क्लियर होगी, क्योंकि हर कोई पर्सन जो मतलब दूसरी फील्ड से बिलोंग करते हैं वो तो यहाँ पे एक तरह से परचेजिंग के लिए आ रहे हैं, उनको बेसिक और डीप नॉलेज इतनी नहीं होती है चीज़ों की, कुछ लोगों को होती भी होगी बट मैक्सिमम लोगों को नहीं होती है। तो आपने सबसे पहले एक मीडियम ढूंढना पड़ेगा, बीच में कोई मीडिएटर हो जो आपका ये सारा काम आपको करा दे, जिसके साथ साथ आपको ये भी देखना पड़ेगा कि जो एक मीडिएटर आप चूज कर रहे हो वो आपको एक अच्छा ऑप्शन दे, एक सही रेट की प्राइसिंग पे आपको चीज़ें मिले। देखिए डील हमेशा आपको मार्केट रेट पे ही मिलेगी, कोई ये नहीं कह सकता कि हम आपको मार्केट रेट से कम की डील दे देंगे। अगर वो एक अलग कंडीशन है कि टेबल पेमेंट की डील है, एक से दो दिन में आप पेमेंट करके, वो एक अलग सी बात होगी, उस पर हम नहीं जाते हैं। कुछ लोग ऐसे भी हैं या कुछ यूनिट्स मार्केट में ऐसी भी कभी आ जाती है जिसमें पेमेंट टाइम कम रहता है तो वो आपको थोड़े बहुत कम रेट में मिल जाए, वो बहुत रेयर केस होता है, ये भी मैं आपको बताती चलूँ, बहुत रेयर केस में होता है। तो मैक्सिममली जो, जो डील होती है या जो ट्रांजेक्शन आगे होती है उसमें यही होता है कि आपको कोई भी, आप किसी भी मीडिएटर से जुड़ोगे, कोई भी परसेंट आपको एक्स वाई जेड वो आपको डील हमेशा मार्केट रेट पे ही दे सकते हैं। पर मार्केट रेट पे डील के साथ साथ भी आप जिस मीडिएटर से जुड़ रहे हो आपको ये देखना है कि मैं जिनके साथ जुड़ रही हूँ वो हमें किस रेट पे डील दे रहे हैं। डील ले लेना ही एक काम नहीं होता है, एंड तक जुड़े रहना, जो एक बीच में टाइम है, वन मंथ का टाइम है, फोर्टी फाइव डेज़ का टाइम है, सिक्सटी डेज़ का टाइम जो आपको परचेजिंग के लिए मिलता है डील पे, उस टाइम तक आपको उस डील में जुड़े रहते हो, आपके ट्रांजेक्शन हो रहा होता अमाउंट का, उसकी सारी जिम्मेदारी होती है, रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। उस जिम्मेदारी के साथ साथ आगे आपके नाम पे वो प्लॉट पूरा रजिस्ट्री ट्रांसफर जैसी डील आप लेते हो वो सब कुछ करा के एक एक पेपर कंप्लीट करा के आपको ज़्यादा परेशान ना होना पड़े, आपका ज़्यादा टाइम ना लॉस हो, क्योंकि ज़्यादातर जो परचेजर होते हैं कोई दिल्ली से आते हैं, किसी किसी दिल्ली के किसी भी एरिए से, एक एक कोने से आप कह सकते हो, गुड़गांव से आते हैं, फरीदाबाद से आते हैं, गाज़ियाबाद से आते हैं, दूर दूर के क्लाइंट होते हैं, कोई आगरा से भी आते हैं, मेरठ के हैं, बहुत सारे मेरे ऐसे क्लाइंट हैं जो काफ़ी दूर दूर के भी हैं। उन पे इतना टाइम नहीं होता है कि हम उन्हें बार बार डॉक्यूमेंटेशन के चक्कर में बुलाएं, बार बार किसी और काम के लिए बुलाएं। तो कहने का मतलब ये है कि कहीं भी आप जा रहे हो तो आपको ये सारी चीज़ें देखनी कि हमें आगे तक कहीं कोई इशू ना आए, कोई प्रॉब्लम ना आए, जो टाइम है उस टाइम पे मेरा टाइमली काम हो के बिल्कुल सेफ सिक्योर पूरी मेरी फाइल कंप्लीट हो के जो भी मैं खरीद रहा हूँ या जो भी मैं बेच रहा हूँ प्रॉपर तरीके से जो चीज़ बिक रही है उसका टाइम से मेरे पास सारा अमाउंट आ जाए। तो सेलर परचेजर दोनों के लिए ही बड़ा एक बड़ा टास्क होता है, क्योंकि एक की बहुत बड़ी प्रॉपर्टी है जो जा रही होती है, एक परसेंट का बहुत बड़ा अमाउंट है जो जा रहा होता है, तो उसमें किसी सेफ पर्सन को ढूंढना, किसी सेफ मीडियम को ढूंढना, उस पर ट्रस्ट करना और उसके साथ काम करना, ये एक बहुत बड़ी चीज़ है। तो ये आपको ढूंढना पड़ेगा, सर्च करना पड़ेगा। तो ओवरऑल वीडियो काफ़ी लेंदी हो रही है तो मैं अब यहीं पे वीडियो को रोकूंगी। ओवरऑल मेरे कहने का मतलब यही है कि आप इन सारी चीज़ों पे वर्किंग करिए, सर्चिंग करिए, क्योंकि अगर आप अपनी प्रॉपर्टी बेच रहे हैं तो वो भी बहुत बड़ी बात है, आपकी चीज़ जा रही है, आपके सारे पेपर्स चले जाएंगे, आपका राइट खत्म हो जाएगा उस पर। तो आप किसके थ्रू बेच रहे हैं, कैसे बेच रहे हैं, सेफ्टी क्या हो सकती है इसमें, वो सारी चीज़ों को आपको देखना है। कोई कुछ खरीद रहा है कोई पर्सन, तो आप देखोगे कि जिस दिन किसी किसी डील में साठ महीने का टाइम, एक महीने का टाइम या पैंतालीस दिन का जो भी टाइम मिलता है, आप देखोगे जिस दिन आप डील को टेबल पे बैठ के फाइनल करोगे उस दिन से आपके पास से एक्स अमाउंट जाने लगता है। तो जो आपका एक्स अमाउंट जा रहा है वो भी यहाँ पे कोई छोटे फॉर्म में नहीं होता, पच्चीस लाख तीस लाख यहाँ से शुरुआत होती है, तो वो भी बहुत बड़ा अमाउंट है। तो वो उस ड्यूरेशन से जो स्टार्ट होता है तो अगले पैंतालीस दिन तक बीच में ट्रांजेक्शन आपके अमाउंट का होता रहता है। तो परचेजर को भी ये ध्यान रखना है कि मेरा जो पैसा जा रहा है सेफ हाथों में जा रहा है, सिक्योर तरीके से जा रहा है, या आगे हमें कोई दिक्कत ना हो जाए, इस चीज़ का पूरा आप ध्यान रखिए। उसके बाद ये सारे प्रोसेस हैं, इनको देखिए, इनको समझिए, वीडियो को पूरा एंड तक समझ लीजिए कैसे है, और समझने के बाद इस तरह से आप सेफ, बिल्कुल सेफ इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। मैं हंड्रेड परसेंट आपको श्योरिटी देती हूँ कि यहाँ पे इन्वेस्टमेंट आपकी बिल्कुल भी ज़ाया नहीं जाएगी, कहीं पे भी आपको दिक्कत का सामना कभी नहीं करना पड़ेगा। हंड्रेड परसेंट सेफ और अच्छी इन्वेस्टमेंट होगी, ये निकलेगी आने वाले समय में। अगर हम पाँच साल के लिए भी इन्वेस्टमेंट कर देते हैं ना यमुना पे, तो आपके एक्सपेक्टेशन से कहीं गुना ज़्यादा आपको एप्रिसिएशन यहाँ पे देखने को मिलेगा। बट उसी ड्यूरेशन में ये जो पाँच साल का टाइम है, इसमें सिर्फ और सिर्फ आपको पेशेंस रखना है, पेशेंस के साथ अपनी जो आपने इन्वेस्टमेंट की उसके साथ जुड़े रहना है। मैं हंड्रेड परसेंट आपको गारंटी के साथ ये बोलती हूँ कि आपको एक बहुत अच्छा इन्वेस्टमेंट, एक अच्छा रिटर्न ज़रूर मिलेगा इन पाँच साल के ड्यूरेशन में। या आप छोटे टाइम के लिए भी करते हो, आ, साल छः महीने की भी इन्वेस्टमेंट करो तो उसमें भी आपको बहुत अच्छा एप्रिसिएशन देखने को मिलेगा। तो आप शॉर्ट इन्वेस्टमेंट भी यहाँ पे कर सकते हो, लॉन्ग टर्म की इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हो, दोनों आपकी चॉइस है, आपको दोनों पे बहुत बढ़िया ही बेनिफिट देखने को मिलेगा। तो फिलहाल मेरी वीडियो को मैं यहीं पे एंड करती हूँ। साथ ही साथ मैं आपको ये भी बताती चलूँ, आप अगर किसी भी प्रकार की सेल परचेज करना चाहते हैं तो आप हमसे भी जुड़ सकते हैं। वैसे आप हमारी वीडियोस के थ्रू, हमारे चैनल के थ्रू बहुत साल से हमसे जुड़े हुए हैं। जो नए लोग हैं उनको भी मैं ये श्योरिटी देती हूँ कि आप मेरे पीछे की बिल्कुल बहुत पहले की वीडियो में भी जाएंगे, साल डेढ़ साल दो साल पुरानी वीडियो को भी देखोगे, वहाँ पे भी हम इसी कॉन्फिडेंस के साथ इसी तरह से आपसे बात कर रहे थे और आज भी उसी कॉन्फिडेंस के साथ उसी तरह से आपसे बात कर रहे हैं और आज भी आपसे कह रहे हैं कि हम आपकी सेफ और अच्छी इन्वेस्टमेंट कराएंगे। अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं, स्क्रीन पे आपको नंबर मिल रहा है और हमारी हर वीडियो में हमारे नंबर्स, डिटेल्स, साथ ही साथ Office Address सब कुछ मेंशन है। आप आइए हमसे जुड़िए, लोकेशन पे जाइए, चीज़ें देखिए, समझिए और फिर आप एक अच्छी इन्वेस्टमेंट, एक अच्छी परचेजिंग आप करिए, जो भी आपका अमाउंट है उसको लगाइए। साथ साथ जो सेलर हैं वो भी हमसे जुड़ सकते हैं बढ़िया एक अच्छी डील के लिए। तो इस तरह से आप हमसे जुड़ सकते हैं। स्क्रीन पे नंबर दिख रहा है, आप हमसे ज़रूर से कांटेक्ट करिए किसी भी प्रकार की क्वेरी होती है। वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक शेयर ज़रूर कर दिया करें और कमेंट बॉक्स में हमसे ज़रूर जुड़ा करें। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही और हाँ, चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लिया करिए क्योंकि इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो हम आपके लिए प्लान करते रहते हैं, तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लिया करिए। तो फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you so much.